Hello friends, welcome to my study feed of physical education channel. दोस्तों, यह न्यू प्रैक्टिस का इकतीसवां प्रैक्टिस है। जैसा कि मैं M P work two three U P T G T P G T, U P L T grade, B P S C T R E four and all physical education competition exam के प्रिपरेशन के लिए डेली बेसिस से मैं प्रैक्टिस करा रही हूँ। जैसा कि दोस्तों आप जानते हैं कि डेली प्रैक्टिस करने से लगातारता में बहुत शक्ति होती है और आप Physical Education की थ्योरी सेशन पढ़ना चाहते हैं तो चैनल के Playlist में जाइए, वहाँ पे सभी प्रकार के सभी टॉपिक पर थ्योरी सेशन अच्छे से बताया गया है। तो दोस्तों डेली बेसिस अभ्यास करिए मेरे साथ। तो चलते हैं आज के क्वेश्चंस की तरफ। क्वेश्चन है, कोपा कप किस खेल से संबंधित है? तो दोस्तों कोपा कप जो है वह किससे संबंधित है? आपने राइट आंसर टिक कर दिया होगा, फुटबॉल से रिलेटेड है। कोपा कप फुटबॉल से रिलेटेड है। जैसे फुटबॉल से रिलेटेड और मैं जैसे Santosh trophy, doctor B C Roy trophy, Mir Iqbal Hussain trophy, Subroto cup, Begum Hazrat Mahal trophy and Ashutosh Mukherjee trophy, Chakola gold trophy, FIFA cup, Merdeka cup, Rovers cup, federation cup, Nehru cup, अंतर्राष्ट्रीय Nehru gold cup, DCM cup, Durand cup, Copa cup, Lal Bahadur Shastri trophy, Nagji trophy, Vittal trophy, Tata memorial trophy, Pacific cup आदि इसके अंतर्गत होते हैं। क्वेश्चन नंबर टू है, जसपाल राणा का संबंध निम्न में से किससे है? Jaspal Rana is associated with which of the following. दोस्तों जसपाल राणा का संबंध निशानेबाजी यानी कि आर्चरी से है, निशानेबाजी यानी कि शूटिंग से है। सॉरी दोस्तों, आर्चरी तीरंदाजी को बोला जाता है। तो जसपाल राणा का संबंध निशानेबाजी से है। भारत के जसपाल राणा ने आठ स्वर्ण पदक जीतकर आठवीं दक्षेस खेलों में सर्वाधिक स्वर्ण पदक जीतने का गौरव प्राप्त किया है। क्वेश्चन नंबर थ्री है, इंट्राम्यूरल प्रतियोगिताएं होती हैं। Intramural competitions take place in. तो दोस्तों इंट्राम्यूरल यानी कि एक संस्था के अंदर, चार दीवारी के अंदर जो प्रतियोगिताएं की जाती हैं उसके हम कहते हैं इंट्राम्यूरल। तो यहाँ पे संस्था के अंदर राइट आंसर होगा। जो एक्स्ट्रा म्यूरल होता है, एक संस्था से दूसरे संस्था के बीच जो प्रतियोगिताएं होती हैं उसे हम एक्स्ट्रा म्यूरल कहते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर है, हॉकी के खेल में पेनल्टी स्ट्रोक लेने के लिए इनमें से किस एक तकनीक तरीके को छोड़कर बाकी तीनों का उपयोग किया जाता है? तो दोस्तों जो हॉकी खेल होता है उसमें हम पेनाल्टी स्ट्रोक लेने के लिए, जैसे कि इन लाइन से जो आपका गोल पोस्ट होता है उससे सात गज की दूरी पर पेनाल्टी स्पॉट होता है, वहीं से पेनाल्टी स्ट्रोक लिया जाता है। ठीक है, तो पेनाल्टी स्ट्रोक लेते समय हम पुश कर सकते हैं, फ्लिक कर सकते हैं, स्कूप कर सकते हैं, बट हिट नहीं कर सकते। ठीक है, हिट नहीं कर सकते। क्वेश्चन नंबर फाइव है, किसी एक लक्ष्य पर विभिन्न व्यक्तियों की कोशिश के सामंजस्य के प्रयास को क्या कहते हैं? सामंजस्य यानी कि मैनेजमेंट करना, तो उसे हम क्या कहते हैं? मैनेजमेंट यानी कि प्रबंधन कहते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्स है, हड्डी टूटने पर तुरंत क्या उपचार करना चाहिए? तो दोस्तों जैसे कि आर आई सी पद्धति भी आप देखेंगे, ठीक है, तो पहले रेस्ट दिया जाता है, फिर आइस क्यूब का प्रयोग किया जाता है, फिर कंप्रेजन दबाव डाला जाता है, फिर एलिवेशन हृदय की ऊंचाई से ऊपर उठाया जाता है। कोई भी चीज़ होगा सबसे पहले उसकी हलचल को, तो हड्डी टूटने के तुरंत बाद हम क्या करेंगे, चोट लगने वाले भाग की हलचल को बंद करेंगे, अन्यथा जख्मी हिस्से को अधिक क्षति पहुंचेगी। क्वेश्चन नंबर सेवन है, शारीरिक शिक्षा की गलत धारणा है कि the misconception about physical education is that. तो दोस्तों मिसकंसेप्शन गलत धारणा है शारीरिक शिक्षा में, लोग समझते हैं आम लोग कि व्यायाम ही शारीरिक शिक्षा है, बट ऐसा नहीं है। शारीरिक शिक्षा क्या है? सर्वांगीण विकास, शारीरिक, मानसिक, सामाजिक, आध्यात्मिक, यानी फिजिकल, मेंटल, स्पिरिचुअल, सोशल, सभी प्रकार के विकास करना शारीरिक शिक्षा है। बट लोग समझते हैं कि व्यायाम करना ही शारीरिक शिक्षा है। क्वेश्चन नंबर एट है, शारीरिक दक्षता को कौन से कारक प्रभावित करते हैं? Which factors affect physical fitness. दोस्तों फिजिकल फिटनेस को जो आपका फिजिकल स्ट्रक्चर है यानी शारीरिक बनावट है, फिजिकल एक्टिविटीज है, आपकी शारीरिक क्रिया है, और साइकोलॉजी यानी कि मनोवैज्ञानिक कारक, ये तीनों चीज़ें जो है आपकी फिजिकल फिटनेस को प्रभावित करते हैं। तो ऑल ऑफ द एबव यानी कि ये सभी आपका राइट आंसर हो जाएगा। आप फिट रहेंगे दोस्तों तो आपका बॉडी स्ट्रक्चर भी अच्छा रहेगा, आपका शारीरिक एक्टिविटी जो भी अच्छा रहेगा, आप मन, मन से भी अच्छा रहेंगे, ठीक है, तंदुरुस्त रहेंगे। तो फिजिकल फिटनेस क्या है? Daily routine work without any fatigue, daily के वर्क को बिना थकान के संपन्न करना या थकान के साथ भी संपन्न करना, बट उसके अलावा आपातकाल की अवस्था में अतिरिक्त ऊर्जा अपने पास रखना, उसे हम फिजिकल फिटनेस कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर नाइन है, कोई भी मापन तब प्रभावी माना जाता है जब वह कार्यान्वित किया जाता है। Any measurement is considered effective when it is implemented. तो कोई भी मापन तब प्रभावी माना जाता है जब वो कार्यान्वित किया जाता है उच्च श्रेणी के योग्य और प्रशिक्षित कर्मचारी द्वारा। उच्च श्रेणी के योग्य हो और प्रशिक्षित कर्मचारी हो तभी मापन जो है वो प्रभावी माना जाता है। क्वेश्चन नंबर दस है, सेट शॉट किस खेल से संबंधित है? तो सेट शॉट दोस्तों बास्केटबॉल में संबंधित है। सेट करके फिर शॉट यानी कि टोकरी में डाला जाता है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह है, खेल मनोवैज्ञानिक समाज प्रारूप मापने के यंत्र तथा तकनीकों का प्रयोग करते हुए खिलाड़ी के व्यक्तित्व का कौन सा पहलू जानने का प्रयोग करते हैं? तो यहाँ पे खेल मनोवैज्ञानिक जो है समाज प्रारूप मापने के यंत्र तथा तकनीकों का प्रयोग करते हैं, करते हुए व्यक्तित्व के खिलाड़ी के व्यक्तित्व का कौन सा पहलू जानने का प्रयास करते हैं? तो यहाँ पे खिलाड़ी के अंतर व्यक्तिगत प्राथमिकताएं जानने का प्रयास करते हैं, यानी कि interpersonal preferences. Question number twelve है, किसी मानव अस्थि पंजर में निम्न में से किस जोड़ को थोड़ा चल जोड़ कहा जाता है? Which of the following joints a human skeletal is called a strictly movable joint? थोड़ा चल संधि, स्ट्रिक्टली मूवेबल ज्वाइंट किसे कहा जाता है? तो मैंने आपको एक ट्रिक बताया हुआ था दोस्तों, डी ए एस। अब इसको आप हिंदी में बोलेंगे चल, अर्धचल और अचल। यानी डी से हो गया डायर्थ्रोसिस, जो चल संधि को कहते हैं, मूवेबल ज्वाइंट को कहते हैं। ए से हो गया एम्फियार्थ्रोसिस, जो अर्धचल यानी थोड़ा चल संधि स्ट्रिक्टली मूवेबल ज्वाइंट को कहते हैं। एस से हो गया साइनोथ्रोसिस, जो अचल संधि को, इमूवेबल ज्वाइंट को कहते हैं। तो यहाँ पे थोड़ा चल संधि पूछा है तो एम्फियार्थ्रोसिस ज्वाइंट आपका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर तेरह है, डेकाथलॉन स्पर्धा में स्पर्धाओं की एक संयुक्त स्पर्धा है। तो दोस्तों डेकाथलॉन, हेप्टाथलॉन, पेंटाथलॉन, ट्राइथलॉन, इन सभी के बारे में मैंने अच्छे से बताया हुआ है। आप एथलेटिक्स Playlist में जाइए, ट्रिक के साथ ऐसा बताया हुआ है कि आप कभी लाइफ में नहीं भूलेंगे। तो दोस्तों डेकाथलॉन स्पर्धा जो है उसमें चार ट्रैक और छः फील्ड इवेंट होते हैं। ये दो दिन में संपन्न होता है, पुरुषों के लिए होता है। प्रथम दिन में सौ मीटर दौड़, लंबी कूद, शॉर्ट पुट, ऊंची कूद, चार सौ मीटर दौड़, और दूसरे दिन में एक सौ दस मीटर बाधा दौड़, discus throw, pole vault, javelin throw and पंद्रह सौ मीटर दौड़ होता है।
क्वेश्चन नंबर चौदह है कि पीलिया से कौन सा अंग प्रभावित होता है? Which organ is affected by jaundice? Jaundice यानी पीलिया। तो पीलिया यानी जॉन्डिस से दोस्तों हमारा लीवर यानी कि यकृत जो है प्रभावित होता है। यह वायरस से होता है। यकृत का पीलिया रोग में रक्त की सीरम बिलिरुबिन की मात्रा बढ़ जाती है। रक्त की सीरम में किसकी मात्रा बढ़ जाती है? बिलिरुबिन की मात्रा बढ़ जाने से श्लेष्मिक झिल्ली तथा त्वचा का रंग जो है वो पीला हो जाता है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह है, बीसीजी का टीका किस रोग से छुटकारा पाने के लिए लगाया जाता है? तो BCG vaccine is given to get rid of which disease. तो बीसीजी जो है जिसका फुल फॉर्म होता है बैसिलस कॉलमेट ग्यूरिन, एक प्रतियक्ष्मिकीय टीका है, यानी क्षय रोग ट्यूबरकुलोसिस टीबी के रोग के लिए लगाया जाता है। क्षय रोग यानी कि ट्यूबरकुलोसिस टीबी के बचाव के लिए यह टीका लगाया जाता है। यह एक संक्रामक रोग है जो माइक्रोबैक्टीरियम ट्यूबरकुलोसिस नामक बैक्टीरिया से फैलता है। इस रोग को यक्ष्मा या काक रोग भी कहते हैं। इस रोग के जीवाणु मुंह से थूकते समय या से प्रभावित होते हैं। क्वेश्चन नंबर सोलह है, मधुमेह रोग किसकी कमी से होता है? Diabetes is caused by the deficiency of which substance. आप सबको पता है जो अग्नाशय की बीटा कोशिका से स्रावित इंसुलिन हार्मोन के कमी के कारण मधुमेह यानी डायबिटीज होता है। फलस्वरूप अग्नाशय की कोशिकाएं पर्याप्त मात्रा में इंसुलिन निर्माण नहीं कर पाती जब अग्नाशय खराब हो जाता है तो, क्योंकि रक्त में उपस्थित ग्लूकोज जो है इंसुलिन के द्वारा ही पचता है। इस प्रकार इंसुलिन जब कम हो जाता है तो ग्लूकोज नहीं पच पाता है और रक्त में प्रवाहित होने लगता है तथा व्यक्ति मधुमेह रोग यानी कि डायबिटीज से ग्रसित हो जाता है। तो यदि इंसुलिन का कम स्रावण होता है, इंसुलिन क्या करता है? ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में परिवर्तित करता है। तो जब जो है इंसुलिन की मात्रा कम हो जाती है तो ग्लूकोज को ग्लाइकोजन में कम परिवर्तित कर पाता है और रक्त में ग्लूकोज यानी शर्करा जो है स्रावित होने लगती है, जिसे हम हाइपरग्लाइसेमिया या मधुमेह डायबिटीज कहते हैं। ठीक है, तो इंसुलिन की कमी और रक्त में शर्करा का मात्रा बढ़ जाना, हाइपर मतलब ज़्यादा, हाइपो मतलब कम, तो रक्त में शर्करा की मात्रा बढ़ जाना यानी कि इंसुलिन की कमी, हाइपरग्लाइसेमिया। और रक्त में जब इंसुलिन ज़्यादा हो जाता है, मात्रा बढ़ जाती है, तो ज़्यादा मात्रा में ग्लूकोज का ग्लाइकोजन में परिवर्तित करने लगती है, जिससे रक्त में शर्करा की मात्रा कम हो जाती है, जिसे जिसे हम हाइपोग्लाइसीमिया कहते हैं।
क्वेश्चन नंबर सत्रह है, ग्रुप ए रक्त वाले व्यक्ति को किस ग्रुप का रक्त दिया जा सकता है? Which blood group can be given to the to a person with blood group A. तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं रक्त वर्ग की खोज किया था कार्ल लैंडस्टीनर ने। किसने किया था? कार्ल लैंडस्टीनर ने। जैसा कि हम जानते हैं एंटीजन के और एंटीबॉडीज के आधार पर रक्त वर्ग की पहचान एंटीजन के आधार पर किया जाता है, याद रखिएगा। एंटीजन होता है, एंटी, एंटीबॉडीज होता है। एंटीजन को हम हिंदी में प्रतिजन और एंटीबॉडीज को प्रतिरक्षी बोलते हैं। जैसे कि रक्त वर्ग की का निर्धारण जो है एंटीजन, एंटीजन के आधार पर किया जाता है, याद रखिएगा। क्वेश्चन पूछ सकता है। तो जब रक्त वर्ग ए जो है में एंटीजन ए होगा, एंटीबॉडीज बी होगा, और रक्त वर्ग बी में एंटीजन बी होगा, एंटीबॉडीज ए होगा, यानी ए ए को दे सकता है, बी बी को दे सकता है। और रक्त वर्ग ए बी जो है में दोनों एंटीजन होते हैं, ए और बी दोनों, और कोई एंटीबॉडीज नहीं होता, इसलिए यह सर्वग्राही सभी का रक्त ग्रहण कर सकता है। ठीक है, कोई एंटीबॉडीज नहीं होता, इसलिए रक्त फंसेगा नहीं, क्योंकि ए बी को देगा तो दोनों एंटीजन और एंटीबॉडीज आपस में मेल खा के फंस जाएंगे और व्यक्ति की मृत्यु हो जाता है। और ओ रक्त वर्ग जो है वो ओ रक्त वर्ग में कोई एंटीजन नहीं होता, दोनों एंटीबॉडीज होता है ए और बी, इसलिए सर्वदाता होता है, यूनिवर्सल डोनर। और ओ रक्त वर्ग वाला व्यक्ति बहुत कम बीमार होता है। ठीक है, तो यहाँ पे क्या है कि ए रक्त वाले वर्ग वाले व्यक्ति को किस ग्रुप का रक्त दिया जा सकता है, तो ए को ए दे सकता है और ओ सर्वदाता है तो ओ दे सकता है, तो ए और ओ दोनों दे सकते हैं। Option number B right answer है। क्वेश्चन नंबर अठारह है, एड्स की बीमारी किसके द्वारा फैलती है? तो यह एच I V virus के द्वारा फैलती है, यानी विषाणु यानी कि वायरस के द्वारा फैलती है। एच I V यानी एक्वायर्ड इम्यूनो डिफिशियंसी वायरस। यह रोग तीन कारणों से फैलती है, असुरक्षित यौन संबंध एंड रक्त आधान यानी रक्त एक व्यक्ति से दूसरे व्यक्ति में इंजेक्ट करने से एंड माता के द्वारा शिशु में, और चौथा कोई कारण नहीं होता। क्वेश्चन नंबर उन्नीस है, रबड़ शब्द किस खेल से संबंधित है? The word rubber is related to which game. तो दोस्तों रबड़ शब्द ब्रिज से संबंधित है, यहाँ ब्रिज और क्रिकेट दोनों से संबंधित है दोस्तों रबड़, लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन आयोग ने माना है ब्रिज से, जबकि ब्रिज और क्रिकेट दोनों से रबड़ शब्द संबंधित है।
ठीक है, और ये ब्रिज खेल का प्रारंभ 1870 में सीरिया में हुआ था। इस खेल की सर्वोच्च संस्था वर्ल्ड ब्रिज फेडरेशन है, जो निरंतर इसके विकास के साथ अंतर्राष्ट्रीय प्रतियोगिताएं आयोजित कराती है। क्वेश्चन नंबर 20 है, एक्यूपंचर क्या है? दोस्तों एक्यूपंचर जो है वो चीन की चिकित्सा पद्धति है। ठीक है, चीन चाइनीज मेडिकल मेथड है एक्यूपंचर। यह पद्धति अनेक प्रकार के रोग जैसे कि गठिया दर्द को दूर करने आदि के उपचार में सहायक है। अब इस पद्धति का महत्व अन्य देशों में देखने को मिलता है। क्वेश्चन नंबर 21 है, फुटबॉल खेल में मैदान की लंबाई कितनी होती है? तो दोस्तों फुटबॉल खेल में मैदान की लंबाई जो है 90 से 120 मीटर और गज में 100 से 130 गज होती है। तो यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, इक्यानवे से 120 मीटर। जैसा कि जानते हैं कि फुटबॉल की लंबाई, फुटबॉल ग्राउंड की लंबाई 90 से 120 मीटर और गज में एक सौ, गज में 100 से 130 गज, चौड़ाई जो है 45 से 90 मीटर और गज में 50 से 100 गज। अंतर्राष्ट्रीय मैचों की बात करें तो 120 गुणे अस्सी गज या 110 गुणे सत्तर गज, मीटर में 110 गुणे पचहत्तर मीटर या 100 गुणे चौंसठ मीटर होता है। सबसे लंबा मैदान होता है फुटबॉल का। क्वेश्चन नंबर 22 है, वाटर पोलो खेल में खेल की क्षेत्र की लंबाई कितनी होती है? Length of length and breadth of the play playing area in water polo game. दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं वाटर पोलो और हैंडबॉल दोनों में आप कंफ्यूज रहते हैं। ठीक है, तो वाटर पोलो की जो ग्राउंड होती है वह तीस गुणे बीस गज होती है, जबकि हैंडबॉल चालीस गुणे बीस मीटर, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर 23 है, व्यायाम का रक्त प्रवाह संस्थान पर क्या प्रभाव पड़ता है? What is the effect of exercise on blood circulation? तो दोस्तों जैसा कि आप जानते हैं कि सामान्य अवस्था में हमारा जो स्ट्रोक क्या कहता, कहा जाता है, स्ट्रोक आयतन जब एक धड़कन में, हृदय की एक धड़कन में या बाएं निलय के एक संकुचन में जितना रक्त अंगों की तरफ भेजा जाता है उसे हम स्ट्रोक आयतन कहते हैं, जिसका मान 70 एम एल होता है साधारण अवस्था में। और जैसे कि जो हम साधारण स्थिति में होते हैं तो हमारा हार्ट रेट कितना होता है, हृदय गति 72 बार होता है। बट जब हम कोई एक्टिविटी करते हैं, व्यायाम करते हैं, तो उस समय हमारा हृदय गति 180 प्रति मिनट हो जाता है। तो स्ट्रोक आयतन में भी वृद्धि होगा।
एंड हृदय गति वृद्धि होगा दोस्तों तो स्ट्रोक आयतन में अपने आप वृद्धि होगा। हृदय गति जितना बार एक मिनट में 180 बार धड़केगा तो 180 बार सत्तर सत्तर एम जाएगा, तो बहुत ज़्यादा हो गया। एंड हृदय के आकार में डेली बेसिस पर आप एक्सरसाइज करते हैं तो हृदय के आकार और आकृति में वृद्धि होती है, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया आपको कि साधारण स्थिति में बहत्तर बार आप हर जो हृदय धड़कता है और व्यायाम करते समय 180 बार, लेकिन जब आप प्रशिक्षित होते हैं तो 40 से 50 बार हृदय धड़कता है, आपका हृदय बड़ा हो जाता है। और कोलेस्ट्रॉल के स्तर में कमी होती है। जब आप डेली एक्सरसाइज करते हैं तो आपके अंदर की जो गंदगी है पसीने के रूप में बाहर निकलती है और जो हमारे रक्तवाहिनियों में कोलेस्ट्रॉल जमा होता है, बैड कोलेस्ट्रॉल, वो उसके स्तर में कमी होती है और गुड कोलेस्ट्रॉल में वृद्धि होती है। तो उपरोक्त सभी यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस है, इनमें से कौन सा विटामिन शरीर की वृद्धि एवं शरीर की स्वस्थ रखने के लिए जिम्मेदार है? Which of the vitamin is responsible for the growth of the body and keeping the body healthy? तो दोस्तों वो आपका विटामिन है विटामिन बी कॉम्प्लेक्स। कौन सा विटामिन है? Vitamin B complex. जैसे कि आप जानते हैं विटामिन विटामिन दो प्रकार का होता है, water soluble and fat soluble. Water soluble vitamin में बी, सी और एच होता है, फैट सोल्यूबल विटामिन में कीड़ा के ई डी ए होता है। विटामिन बी कॉम्प्लेक्स में कई विटामिन सम्मिलित हैं जो हमारे शरीर को सुचारू रूप से संचालित करने में सहायता करते हैं। इन सभी को अलग-अलग नामों से जाना जाता है। जैसे कि आप जानते हैं कि विटामिन बी वन को हम थायमिन के नाम से जानते हैं, वैज्ञानिक नाम। बी टू का वैज्ञानिक नाम राइबोफ्लेविन, बी थ्री का निकोटिनामाइड, बी फाइव का पैंटाथोनिक, बी सिक्स का पायरिडॉक्सिन, बी सेवन को बायोटिन बोलते हैं एंड बी नाइन को फॉलिक अम्ल, और बी ट्वेल्व को साइनोकोबालामिन यानी इसमें कोबाल्ट पाया जाता है, ठीक है। एंड क्वेश्चन नंबर पच्चीस है, लोगों की शारीरिक भिन्नता कैसे होती है? How to people different physically. तो दोस्तों शारीरिक भिन्नता जो है अनुवांशिकता यानी हेरिडिटी या जेनेटिक्स होती है। जैसे कि हम कैसे पहचान सकते हैं कि वो काला है कि गोरा है कि वो आ, उसका बॉडी स्ट्रक्चर कैसा है, उसका रूप कैसा है, देख के हम अलग-अलग लोगों को अलग-अलग पहचानते हैं। तो यह जेनेटिक होता है, ये हम इसको चेंज करना हमारे लिए असंभव होता है। तो दोस्तों जो आपका लोगों की शारीरिक भिन्नता होती है अनुवांशिक यानी कि जीवित प्राणियों में जीन जो है, जैसे कि आप जानते हैं हमारी जो कोशिका होती है, सेल होती है, उसके सेंटर में न्यूक्लियस होता है और न्यूक्लियस में जो कोशिका द्र-, न्यूक्लियर द्रव्य होता है उसमें आपके क्रोमोसोम जालिका होती है जो कुंडलित होकर गुणसूत्र होती है और उसमें वो जो गुणसूत्र होता है, क्रोमोसोम्स होता है, डीएनए प्लस हिस्टोन प्रोटीन से बना होता है। और डीएनए जो है, डीएनए से जीन का निर्माण होता है, जीन जो है अनुवांशिक गुणों का वाहक होता है, क्योंकि ये एक पीढ़ी से दूसरी पीढ़ी तक वृद्धि की तर्ज को या गुणों को नियंत्रित करते हैं, जो विशेषताएं अगली पीढ़ी को हस्तांतरित यानी भेजती हैं। इसमें क्या क्या होती हैं दोस्तों? ऊंचाई, जैसे कि आप देखते हैं कि अगर बौने माँ बाप हैं तो बौना बच्चा पैदा होता है, अगर लंबे हैं दोनों तो बच्चा भी लंबा होता है, तो ये गुणसूत्रों के कारण होता है। तो ऊंचाई, उनमें ऊंचाई, शरीर रचना, गति, रंग, स्वभाव, दैहिक क्रियाशीलता आदि शामिल होती है। इस प्रकार लोगों की शारीरिक भिन्नता जो है अनुवांशिकता यानी जेनेटिक्स होती है। क्वेश्चन नंबर छब्बीस है, वरिष्ठ नागरिकों की हृदय संबंधी दक्षता को मापने के लिए निम्न में से कौन सा प्रशिक्षण प्रयोग किए जाते हैं? सबसे पहले आपको देखना है कि इसमें वरिष्ठ नागरिक परीक्षण कौन है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि जो कूपर का बारह मिनट रन वॉक है, हृदय संबंधी क्षमता यानी कार्डियोवैस्कुलर क्षमता तो मापता है, बट यह वरिष्ठ नागरिक परीक्षण है ही नहीं। साठ मिनट दौड़ भी मापता है, बट ये वरिष्ठ नागरिक परीक्षण है ही नहीं। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि छः मिनट का पैदल चाल वरिष्ठ नागरिक परीक्षण है और आठ फुट अप एंड गो वरिष्ठ नागरिक परीक्षण है। तो which of the following training will be used measure cardiovascular efficiency of senior citizen test. तो दोस्तों जो सीनियर सिटीजन टेस्ट वरिष्ठ नागरिक परीक्षण है, ये साठ प्लस वाले आयु वर्ग के व्यक्तियों के लिए बनाया गया है और यह रिकली तथा जोन्स के द्वारा बनाया गया है। इसमें छः आइटम्स आते हैं। चेयर स्टैंड टेस्ट, दूसरा है जो चेयर स्टैंड टेस्ट होता है वो शरीर के निचले भाग की शक्ति को मापता है। दूसरा है आर्म कर्ल अप टेस्ट, जो वो शरीर के ऊपरी भाग की शक्ति को मापता है। एंड तीसरा है chair chair seat and reach test, ये शरीर के नीचे, ये आपके निचले भाग की फ्लेक्सिबिलिटी को मापता है। चौथा है बैक स्क्रैच टेस्ट, जो कंधों की लचक को मापता है। और पांचवा है आठ foot up and go test, जो समन्वय क्षमता कोऑर्डिनेशन एंड एजिलिटी को मापता है। और छठा है छः मिनट वॉक टेस्ट। छः मिनट वॉक टेस्ट क्या मापता है? कार्डियो रेस्पिरेटरी एंड्योरेंस यानी एरोबिक पुष्टि को मापता है। तो यहाँ पे सी और डी दोनों है आपका वरिष्ठ नागरिक परीक्षण सीनियर सिटीजन टेस्ट। बट ये पूछा क्या है कि जबकि आठ फुट अप एंड गो क्या मापता है? कोऑर्डिनेशन ऑफ एजिलिटी। यहाँ पे पूछा है हृदय संबंधी क्षमता यानी कार्डियोवैस्कुलर एफिशिएंसी कौन मापता है? तो छः मिनट का पैदल चाल, ठीक है। तो छः मिनट वॉक टेस्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। पूछा क्या है ये देख के आंसर दीजिए। क्वेश्चन नंबर सत्ताईस है, व्यक्तित्व का स्वरूप होते हुए भी एथलीट में अन्य संबंध कारक होते हैं। सर्वोत्तम का निस-, कार्य निष्पादन तब होगा जब चिंता का स्तर होगा।
दोस्तों चिंता का स्तर होना चाहिए मध्यम, न कम न ज़्यादा, मॉडरेट, ठीक है। जैसे कि चिंता का अभिप्राय मस्तिष्क की विचलित अवस्था से है, जिसमें भावनात्मक प्रतिक्रिया, नर्वस हो जाना, उत्तेजना तथा मस्तिष्क में अवास्तविक और अप्रसन्नतापूर्ण अवस्था उत्पन्न होना सम्मिलित होता है। चिंता किसी भी प्रतियोगिता प्रतियोगात्मक स्थिति का आवश्यक भाग है, क्योंकि चिंता के एक निश्चित स्तर तक उत्पन्न हुए बिना किसी भी प्रतियोगितात्मक प्रतिस्पर्धा में प्रदर्शन करना संभव नहीं है। चिंता का न तो बहुत अधिक होना और न ही बहुत कम होना प्रतियोगिता के लिए आवश्यक है, अर्थात मध्यम स्तर पर चिंता आवश्यक होता है उचित प्रतियोगिता के लिए। क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस है, शारीरिक बनावट सूचक सूचक है, body structure in is an indicator. तो दोस्तों जैसे कि आप जानते हैं बॉडी स्ट्रक्चर को देखकर ही आप बताते हैं कि उसकी पर्सनालिटी कैसा है। तो हमारी पर्सनालिटी में हमारा जो बॉडी स्ट्रक्चर है और हमारा जो बिहेवियर है, दोनों चीज़ें आ जाती हैं। तो यहाँ पे बॉडी स्ट्रक्चर जो है हमारे व्यक्तित्व का सूचक होता है, हमारी पर्सनालिटी का सूचक होता है। क्वेश्चन नंबर उनतीस है, कैल्शियम की आवश्यकता शरीर में इस कारण होती है। तो आप सबको पता है कैल्शियम जो है हड्डियों दांतों को मजबूत करने के लिए आवश्यक होता है। क्वेश्चन नंबर तीस है, आसन किस प्रकार से रोगों के अंतर्गत आते हैं? सॉरी दोस्तों, यहाँ पे ये होना चाहिए कि आसन किस प्रकार के योग के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पे रोग आ गया है, तो किस प्रकार के योग के अंतर्गत आते हैं, ठीक है, आसन किस प्रकार के योग के अंतर्गत आते हैं? तो दोस्तों शरीर में स्थायित्व और मन में एकाग्रता लाने के लिए शरीर को विशेष मुद्रा में रखने को आसन कहते हैं। आसन का अभ्यास शरीर को मजबूती तथा शरीर और मन को शक्ति देता है। समानता जो आसन है हठ योग के अंतर्गत आता है, याद रखिएगा, हठ योग के अंतर्गत। क्वेश्चन नंबर इकतीस है, ग्रीष्मकालीन ओलंपिक खेलों को उनके आयोजित होने के क्रम से कालक्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए। तो दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं जो ए है बर्लिन ओलंपिक, तो ए आपका है जो बर्लिन ओलंपिक, ओ आपके हो जाएगा उन्नीस सौ साठ, उन्नीस सौ छत्तीस, ठीक है, उन्नीस सौ छत्तीस, ए उन्नीस सौ छत्तीस, ठीक। उसके बाद रोम ओलंपिक कब हुआ था? उन्नीस सौ साठ, ए के बाद डी आएगा उन्नीस सौ साठ। फिर आपके हुआ था टोक्यो ओलंपिक, बी हो जाएगा उन्नीस सौ चौंसठ। एंड फिर आपका मास्को जो है आपका 1980। ठीक, तो यहाँ पे ए डी बी सी आपका राइट आंसर हो जाएगा। ए डी बी सी यहाँ पे कुट मैंने नहीं लगाया है, तो आप ध्यान रखिएगा। बर्लिन ओलंपिक 1936 पहले ए आएगा, फिर उसके बाद डी 1960 रोम, फिर उसके बाद बी टोक्यो जापान 1964, फिर आपका मास्को 1980। क्वेश्चन नंबर 32 है, वॉलीबॉल मैदान की लंबाई चौड़ाई होती है। तो दोस्तों आप सबको पता है अठारह गुणे नौ मीटर होता है। क्वेश्चन नंबर 33 है, आसन शरीर द्वारा किए जाते हैं परंतु दिमाग पर सीधा प्रभाव डालते हैं। Asana are performed by the body but have a direct effect on the mind. दोस्तों इस बात से सब लोग सहमत हैं। क्वेश्चन नंबर 34 है, द्वितीय वायु के लक्षण होते हैं। What are the symptoms of द्वितीय वायु। यहाँ पे द्वितीय वायु का मतलब सेकेंड विंड होता है दोस्तों। जैसे कि आप कोई कार्य एक्टिविटी या दौड़ रहे हैं, एक्सरसाइज कर रहे हैं, एक पल ऐसा आता है कि आपको लगता है कि अब इससे ज़्यादा हम नहीं कर सकते, वो एक, एक क्षण का जो समय होता है आप रुक जाते हैं, सिर दर्द होने लगता है, त्वचा पीली पड़ने लगती है, छाती और मांसपेशियों में दर्द होने लगता है, तो उपरोक्त सभी लक्षण होते हैं। तो उस एक सेकेंड की जो समय होता है उसको हम सेकेंड विंड कहते हैं। जैसे आप दौड़ लगा रहे हैं, बहुत ज़्यादा रेसिंग कर रहे हैं, उस कंडीशन में आपको एक समय ऐसा आता है कि पेट दर्द करने लगता है, सिर दर्द करने लगता है, त्वचा पीली हो जाती है, मांसपेशी दर्द करने लगता है, ऑक्सीजन की पूर्ति नहीं हो पाती है और आपको लगता है कि अब हम नहीं कर सकते, तो उस एक सेकेंड के क्षण को हम कहते हैं सेकेंड विंड। जैसे ही थोड़ा सा आप रेस्ट लेते हैं, रिकवरी फेज में आते हैं, तो तुरंत उसके बाद जो स्थितियाँ होती हैं सामान्य हो जाती हैं, आप फिर से रिकवर हो जाते हैं। क्वेश्चन नंबर 35 है, व्यायाम के दौरान निम्न में से कौन सी हृदय संबंधी, हृदय श्वसन संबंधी प्रतिक्रिया है? Which are the following is a cardio respiratory response during exercise. तो दोस्तों एक्सरसाइज के समय हमारा स्ट्रोक मात्रा बढ़ जाता है, बात तो सही है। हृदय गति भी बढ़ जाती है, जब हम एक्सरसाइज करते हैं तो 180 प्रति मिनट हो जाती है। वेंटिलेशन दर भी बढ़ जाता है, यानी श्वसन दर भी बढ़ जाता है, ठीक है। और एरोबिक क्षमता, तो यहाँ पे आंसर आपका 1 2 3 दिया हुआ है, ठीक है। 1 2 3, स्ट्रोक मात्रा बढ़ जाती है, हृदय गति बढ़ जाती है, वेंटिलेशन दर भी बढ़ता है, एरोबिक शक्ति भी बढ़ता है दोस्तों। व्यायाम के दौरान ऑक्सीजन लेने की क्षमता भी बढ़ती है, हम जल्दी जल्दी सांस लेते हैं। बट यहाँ पे 1 2 3 ही जब ऐसा दिया हुआ है तो 1 2 3 ही आपका राइट आंसर हो जाएगा। और जब ये चारों देता है तो 1 2 3 4 चारों आंसर हो जाता है। क्वेश्चन नंबर 36 है, मलेरिया के रोगाणु पाए जाते हैं, malaria germs are found in. तो दोस्तों मलेरिया जो है आपका प्लाज्मोडियम प्रोटोजोआ से फैलता है, जिसका वाहक मच्छर होता है मादा एनाफिलीज मच्छर। तो यहाँ पे मादा एनाफिलीज, एनाफिलीज मच्छर आपका राइट आंसर हो जाएगा।
ठीक है, और इसके द्वारा किसी मनुष्य को काटे जाने पर यह मनुष्य के रक्त में पहुंच जाता है। मलेरिया पुनः उभरने वाले रोगों में एक प्रमुख रोग है। तो दोस्तों इसमें आरबीसी की कमी हो जाती है, जबकि डेंगू में प्लेटलेट्स की कमी हो जाती है। ठीक है, तो ये था आज के सेशन में छत्तीस MCQ questions. I hope कि आपको सभी क्वेश्चन समझ में आए होंगे। जिस भी क्वेश्चन में डाउट होगा कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए जिससे और लोगों तक वीडियो पहुंच सके। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो प्रैक्टिस में, तब तक के लिए जय हिंद।